फ्रेंड्स, आज की जो रेसिपी बनने वाली है ना, वो बनेगी बिल्कुल घर के बेसिक सामानों से। मतलब आपको कुछ भी अलग से एफर्ट नहीं लगाना है, कुछ भी बाहर से नहीं लाना है और बहुत ही लाजवाब रेसिपी है, बहुत ही झटपट से बनने वाली है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए देखते हैं रेसिपी क्या है। और फ्रेंड, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कप गेहूँ का आटा, थोड़ा सा कम है एक कप से, और इसको अब हम यहाँ पे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, मतलब आधी छोटी चम्मच नमक और आधी छोटी चम्मच यहाँ पे हम डालेंगे थोड़ा सा तेल। और उसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करके और हल्का सा मोयन लगाएंगे। मतलब अच्छे से पहले इसको नमक और तेल को अच्छे से आटे में मिक्स कर लेंगे, ऐसे सूखे ही प्रॉपरली, जिसे नमक ना पूरे आटे में लग जाए और हल्का सा मोयन आ जाए। और उसके बाद फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और बस हमको इसका आटा लगाना है। और बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं है और बहुत ज़्यादा गीला आटा भी नहीं करना है, जैसे हम नॉर्मल जो रोटी का बनाते हैं ना, सेम वैसे ही बनाना है। और ये देखिए हमारा आटा लग गया, इसको अब हम रखते हैं साइड में। फिर मैंने यहाँ पे लिया है उबला हुआ आलू, जिसको मैंने अच्छे से मैश कर लिया है। तो दो मीडियम साइज़ के आलू हैं। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज। तो ये एक मीडियम साइज़ का प्याज है जिसको बारीक कट करके मैंने डाल दिया है। फिर आधी शिमला मिर्च है जिसको भी मैंने बारीक कट करके डाल दिया है। थोड़ा सा डालेंगे यहाँ पे हरी मिर्च और उसी के साथ हम डालेंगे यहाँ पे थोड़ा सा मटर। तो यहाँ पे मेरे पास मटर था तो मैंने यूज़ किया, आपके पास नहीं हो तो आप स्किप कर सकते हैं। और बॉयल्ड मटर है ये। और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे नमक। तो नमक आप थोड़ा सा अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डालें देख के, क्योंकि अभी आगे भी हम नमक का यूज़ करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे मैंने डाला आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच यहाँ पे चाट मसाला और एक चुटकी यहाँ पे मैंने हल्दी डाला, थोड़ा कलर अच्छा आएगा। और एक चम्मच यहाँ पे मैंने डाला है गरम मसाला और फिर आधी छोटी चम्मच यहाँ पे मैंने डाला है भुना जीरा पाउडर, जो जीरे को भून के और उसके बाद हम पीस लेंगे, तो वही भुना हुआ जीरा पाउडर मैंने डाला है। और बस इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये जो हमारा आलू का मिक्सचर है ना, वो बहुत ही चटपटा सा और बहुत ही टेस्टी सा बनता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे आलू को बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसको अब हम रखते हैं साइड में। इसके बाद हम आगे का प्रोसेस करते हैं। तो यहाँ पे आटा भी रेस्ट कर लिया, मतलब पाँच से दस मिनट हो गए थे आटे को रेस्ट करते हुए, सेट हो गया बहुत अच्छे से। उसके बाद हम इसको एक बोर्ड पे निकाल लेंगे और इसको दो बराबर भागों में डिवाइड कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे एक पार्ट को हम ऐसे लेंगे, थोड़ा सा बोर्ड पे रोल करेंगे और नॉर्मल जो हम रोटी बनाते हैं तो थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करेंगे और एक बहुत बड़ी सी रोटी बना लेंगे, जितनी मतलब जैसे रोटी नॉर्मल बनाते हैं ना उसका डबल साइज़ का। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे इसको बेल लिया है और थिकनेस मैं अभी आपको दिखाती हूँ। थिकनेस आपको उतनी ही रखनी है जितनी हम रोटी बनाते हैं ना, वैसी ही थिकनेस रखनी है, उससे ज़्यादा मोटी की ज़रूरत नहीं है।
और ये देख सकते हैं आप, इसको मैंने अच्छे से बेल लिया है। और ये देखिए इसकी थिकनेस बिल्कुल रोटी वाली है। तो अब हम क्या करेंगे कि ये तो राउंड शेप में है तो इसको हम ना साइड साइड से कट करके और स्क्वायर शेप में कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने एक साइड से कट किया, फिर मैंने इसको दूसरे साइड से भी कट कर लिया। और इसी तरह से हम चारों तरफ से इसको काट लेंगे और काटने के बाद ये बिल्कुल स्क्वायर शेप में ले लेंगे। और ये देखिए, और इसके बाद फिर मैंने यहाँ पे लगाया है सेजवान चटनी। तो एक चम्मच आप सेजवान चटनी लगा दीजिए, इससे ना क्या होता है थोड़ा सा और चटपटा टेस्ट आ जाता है। आपके पास हरी वाली चटनी हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, केचप वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं, वो आप पे डिपेंड है। और ये देखिए फिर मैंने यहाँ से बीच से भी कट कर दिया है और फिर इधर से भी कट कर दिया है। मतलब आपको इसको छोटे-छोटे भाग में, मतलब चार बराबर भाग में इसको कट कर देना है। तो ये छोटे-छोटा स्क्वायर शेप का आपको पोर्शन मिल जाएगा। आप देखिए ऐसे बिल्कुल जैसा आपको दिख रहा है ना, बिल्कुल इसी तरह से। और उसके बाद हम यहाँ पे जो आलू का मसाला रखे थे ना मिक्सचर, वो हम थोड़ा सा इसमें बीच में सेंटर में रखेंगे, एक एक चम्मच। और ये देखिए मैंने यहाँ पे भी रख दिया है। तो थोड़ा थोड़ा सा ही रखिएगा क्योंकि अभी हम इसको फोल्ड करेंगे तो बहुत ज़्यादा भी रखने की ज़रूरत नहीं, इतना इनफ होता है। तो एक चम्मच आप यहाँ पे सब पे ऐसे मसाला लगा दीजिए, बीच में लगाइएगा। और ये देखिए इसी तरह से मैंने चारों उस पर लगा दिया है। और इसको अब हम क्या करेंगे कि थोड़ा सा फैला लेंगे और उसके बाद ये जो है ना एक साइड से उठाएंगे फोल्ड को और दूसरे साइड ऐसे चिपका देंगे। तो कुछ भी इसमें नहीं करना है, बस आप एक साइड से उठाइए और दूसरे साइड में ले जाके चिपका दीजिए। तो जैसे आप देख सकते हैं ऐसे वीडियो में बिल्कुल वैसे ही। और आपको ऐसे इसके साइड्स को दबा लेना है जिससे ये अच्छे से सील हो जाए। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से ये सील हो गया है और बिल्कुल ट्रायंगल के शेप में आ गया है। तो इसी तरह से आपको सारे बना लेने हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे इस तरह से सब बना के रख लिया था। फिर यहाँ पे मैंने दूसरा बाउल लिया है और उसमें आधा कप से भी थोड़ा सा कम यहाँ पे मैंने गेहूं का आटा डाला है। उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे कसूरी मेथी हाथों से क्रश करके डाल दी है। फिर एक चम्मच यहाँ पे मैंने सफ़ेद वाला तिल डाला है और एक चम्मच यहाँ पे मैंने कुटी हुई लाल मिर्च डाली है। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे काला नमक डाला है, यहाँ पे मैंने वाइट नमक का यूज़ नहीं किया। और उसके बाद आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हल्दी पाउडर से क्या होता है ना कि थोड़ा सा अच्छा कलर आता है, और नमक यहाँ पे मैंने काला नमक यूज़ किया, उससे थोड़ा सा टेस्ट भी अच्छा आएगा। और क्योंकि हमने और भी नमक का यूज़ किया इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा ही मैंने यूज़ किया है। और ये देखिए इन सबको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है और आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा थिक नहीं है और बहुत पतली भी नहीं है, रनिंग भी नहीं है, मतलब ऐसी है कि आप इसमें डिप करेंगे ना तो चिपक जाएगा। तो ये देखिए।
तो यहाँ पे हम एक एक करके और अपने नाश्ते को इसमें डिप करेंगे और इसकी देखिए अच्छी सी कोटिंग आ गई है ना। तो यहाँ पे मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया था, तेल ऑलरेडी हमारा गर्म है। तो हम एक एक करके इसमें लपेटते जाएंगे और इसमें एक एक करके अपना नाश्ता डाल के फ्राई करेंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें डाल दिया है। और अभी आप यहाँ पे आंच को तेज़ रखिएगा और जब आप सारे नाश्ते को डाल दें फिर आप इसको मीडियम पे कर दीजिएगा। तो ये देखिए मैंने एक एक करके यहाँ पे नाश्ते को डाल दिया है। और फ्रेंड्स ये इतना टेस्टी लगता है ना और इतना क्रिस्पी बनता है। तो अभी आपको क्या करना है ना कि बस ये जब नीचे से थोड़ा सा पक जाएगा ना, ऊपर से थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा, मतलब नीचे से आपका कलर आ जाएगा अच्छा, तब आप इसको पलटिएगा, अभी तो बिल्कुल भी नहीं। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा अच्छे से ऑयल को फैला दिया था और अब आप देखिए ऊपर से भी ड्राई हो गया है। आपको दिख भी रहा होगा कि नीचे से अच्छे से पक गया, ऊपर से भी ड्राई हो गया है। फिर आप पलटेंगे तो बहुत ईजिली ये आप पलट पाएंगे, नहीं तो फिर वो चिपक जाता है। तो ये देखिए, और इसी तरह से करके दूसरे साइड से भी हम इस पर अच्छा से जब कलर आ जाएगा फिर हम इसको निकालते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा बहुत ही टेस्टी सा गेहूं के आटे, मतलब जो भी आपके घर में सामान हो ना, आटा हो चाहे आलू हो, ये सब कुछ आप बेसिक जो सामान है ना उसी से हम ये नाश्ता बना के रेडी कर दिए। बच्चों को तो पसंद आता ही है, बड़ों को भी बहुत पसंद आता है। तो ये देखिए हमारा झटपट से नाश्ता बन के रेडी हो गया है। देख सकते हैं आप कितना क्रिस्पी और कितना अच्छा कलर आया है। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। और इसको मैंने सर्व किया था केचप के साथ। तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर भी करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank's for watching.